हेलो दोस्तो वेलकम बैक टू माई चैनल इसके लिश्टडी चैनल आज किस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं SSC MTS का एक्जाम पोश्टपॉंड होगा या नहीं जैसा कि आपको पता है एक जुलाई से SSC MTS का एक्जाम होने वाला है तो दोस्तो क्या SSC MTS का एक्जाम पोश्टपॉंड हो पाएगा या नहीं या इसके एड्मिट कार आजाएंगे और एड्मिट कार आएंगे तो कब तक आएंगे अगर ये exam postpone होगा तो कब तक पता चल जाएगा दोस्तो इससे related मैं पहले भी कई वीडियो बना चुका हूँ लेकिन बहुत जादा comments आते हैं जो लोग मेरे साथ नए लोग जुड़ते हैं उनको ये update में देने वाला हूँ तो आप लोग इस वीडियो को बिना skip किये हुए बिल्कुल end तक अब असे देखना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तो मैं आप लोगों से request करना चाहता हूँ कि हमारे चैनल पर हमेशा SSC के exam से related हर update सबसे पहले दी जाती है तो अगर आप SSC के किसी भी exam की तैयारी कर रहे हों तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर दीजिए ताकि मैं जो भी next वीडियो लेके आऊँ उसका notification सबसे पहले आपको मिले तो दोस्तो बात की जाए SSC MTS का exam पोस्टपॉंड होगा या नहीं तो दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि एक जुलाई से exam है और आज जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो आज 14 जून हो चुकी है आपके पास केबल 15 से 16 दिन बचे हुए हैं इस exam को देने के लिए लेकिन दोस्तो अगर SSC का admit card इसका exam होता तो दोस्तो SSC इसका admit card आज या कल या 16 या 14-15-16 इन 3 दिनों में SSC इसका admit card जावी कर देगा दोस्तो आपको SSC की official website को check करते रहना है क्योंकि दोस्तो किसी भी वक्त SSC ये admit card दे सकती है अगर इसका exam होता है तो अगर दोस्तो इसका exam नहीं होगा तो इनी 3 दिनों के अंदर 15-16 और 14 दारिक जो मैंने आपको बताई है फिलाला 14 तो निकल चुके लेकिन 15-16 में आप लगा सकते दोस्तो SSC MTS के exam post pond का भी notice आ सकता है तो चाहे exam हो या ना हो आपके पास बस दो दिन का समय बचा हुआ है इसकी clear update आपको मिल जाएगी तो जो भी लोग comment करते हैं वो comment करना बंद कर दीजिए क्योंकि दोस्तों बस आप दो दिन का इंतजार कर लिजे दो दिन में आपको कोई ना कोई अपडेट अबस मिल जाएगी क्योंकि अगर SSC का exam होता है SSC MTS का तो admit card भी आपको 15 दिन पहले ही दे दे देता है जैसा कि SSC CHL का जो अभी exam हुआ था जो पोस्ट पॉंट हो गया था तो उसमें भी बिल्कुल सेम यही हुआ था कि 12 अपरेल से exam था और 12 अपरेल के exam होने के बाद ये 28 तारीक को 28 तारीक को स्वाम 4 बिजे के आजबाद admit card आ गया था यानि कि 15 दिन पहले लगबग admit card आ जाता है तो बाकि अगर आपका कोई भी question है तो आप इस वीडियो के comment box में comment करके हमसे पूंच सकते हैं हम आपके question का जबा आवाज से देंगे Thank you